हे गाइज, मेरा नाम देवबिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल टेक देव में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है LibreOffice calc का ट्यूटोरियल नंबर 63। अगर आपने अभी तक ट्यूटोरियल नंबर 62 नहीं देखा है तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के ऊपर भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है data menu का पार्ट सेवन, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा multiple operations ऑप्शन के बारे में। ओके, तो इसके लिए आपको यहाँ पर एक सिंपल इंटरेस्ट का टेबल क्रिएट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे एक सिंपल इंटरेस्ट का टेबल क्रिएट कर लिया है। मैंने यहाँ पे टॉप साइड में टाइप किया है मूलधन गुणे समय गुणे दर बटा सौ। इसके बाद नीचे मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है मूलधन। इसके बाद यहाँ पे मैंने टाइप किया है समय वर्ष में, इसके बाद प्रतिशत, इसके बाद साधारण ब्याज। इसके बाद नीचे मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है मूलधन, इसके बाद समय माह में, इसके बाद प्रतिशत और साधारण ब्याज। ओके, तो आप चाहें तो यहाँ पे डायरेक्टली भी निकाल सकते हैं, या तो आप चाहें तो multiple operations ऑप्शन का यूज करके भी निकाल सकते हैं। ओके, तो मैं अभी आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से यहीं पे बताऊंगा। इसके बाद मैं आपको मल्टीपल ऑपरेशन का यूज करके भी दिखाऊंगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे साधारण ब्याज के नीचे वाले में क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है आपका अपना फार्मूला। तो आपको यहाँ पे टाइप करना है इक्वल टू, इसके बाद आपको यहाँ पे अपना मूलधन करना सेलेक्ट। तो मेरा मूलधन यहाँ पे दिया है बीस हज़ार, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से शिफ्ट का बटन दबाकर आठ प्रेस कर देना है। इसको दबाने से यहाँ पे एक स्टार आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना समय सेलेक्ट करना है। तो मेरा यहाँ पे समय दिया है वन ईयर, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से शिफ्ट एट बटन प्रेस कर देना है। इसको प्रेस करने से यहाँ पे स्टार का साइन आ जाएगा, जिससे इसमें गुणा होता है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना दर करना सेलेक्ट, तो मैंने यहाँ पे अपना दर किया सेलेक्ट। इसके बाद आपको यहाँ पे स्लैश लगाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सौ टाइप कर देना है। इसको टाइप करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से इंटर का बटन प्रेस कर देना है। इसको प्रेस करने से आपका वन ईयर का साधारण ब्याज निकल जाएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अगर आपको यहाँ पे पाँच साल का देखना तो आप यहाँ पे क्लिक करके टाइप कर दीजिए फाइव, इसके बाद इंटर, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पाँच साल का साधारण ब्याज आ गया। इसके बाद आप चाहते हैं यहाँ पे पाँच परसेंट की दर से देखना तो आप यहाँ पे फाइव टाइप करिए, इसके बाद इंटर, इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं पाँच परसेंट की दर से मेरा साधारण ब्याज पाँच हज़ार आ गया, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्लिक करके दस टाइप किया और इंटर प्रेस कर दिया। वर्ष पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया दस साल, इसके बाद इंटर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दस साल का हो गया बीस हज़ार, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक करके सभी का देख सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे अपना मूलधन भी चेंज करके देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे समय पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया वन, इसके बाद इंटर, इसके बाद मैंने यहाँ पे मूलधन के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया पचास हज़ार। इसके बाद मैंने अपने कीबोर्ड से इंटर बटन प्रेस कर दिया। इसको प्रेस करने से आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पचास हज़ार का साधारण ब्याज यहाँ पे आ गया, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया बीस हज़ार। ओके, तो ये था हमारा साधारण ब्याज वर्ष में। अब हम लोग यहाँ पे निकालेंगे मंथ में। तो इसके लिए आपको यहाँ पे साधारण ब्याज के नीचे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे टाइप कर देना है इक्वल टू। इसके बाद आपको अपना मूलधन करना है सेलेक्ट। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से शिफ्ट एट बटन प्रेस करना है। इसको प्रेस करने से यहाँ पे स्टार लग जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना समय करना सेलेक्ट। इसके बाद आपको यहाँ पे स्लैश टाइप करके बारह टाइप कर देना है। ओके, अगर आप यहाँ पे स्लैश बारह नहीं टाइप करेंगे तो ये आपके वर्ष के हिसाब से साधारण ब्याज निकल जाएगा। ओके, तो आपको महीने के हिसाब से साधारण ब्याज निकालने के लिए मंथ को सेलेक्ट करके स्लैश बारह टाइप कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे शिफ्ट एट प्रेस करना है, इससे आपका स्टार आ जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे अपना परसेंट कर लीजिए सेलेक्ट। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद मैंने यहाँ पे स्लैश सौ टाइप कर दिया। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से इंटर का बटन प्रेस कर देना है। इसको प्रेस करने से आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा बारह महीने का साधारण ब्याज आ गया दो हज़ार, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया सिक्स मंथ। इसके बाद मैंने इंटर बटन प्रेस किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं छः महीने का आ गया एक हज़ार साधारण ब्याज, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, अगर आप यहाँ पे वर्ष में छः टाइप करेंगे तो आपका यहाँ पे जो साधारण ब्याज है ये यहाँ पे ज़्यादा आ जाएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जो आपका टॉप वाला है इसमें मैंने यहाँ पे वर्ष के हिसाब से निकाला है और जो डाउन वाला है इसमें मैंने यहाँ पे महीने के हिसाब से साधारण ब्याज निकाला है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे वर्ष में सिक्स वर्ष टाइप किया है और छः वर्ष का आगे यहाँ पे बारह हज़ार। अगर मैं यहाँ पे महीने में बहत्तर टाइप करूँगा तब जाकर यहाँ पे बारह हज़ार साधारण ब्याज आएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि जो मेरा नीचे का साधारण ब्याज है ये यहाँ पे महीने के हिसाब से निकल रहा है और जो मेरा यहाँ पे टॉप का साधारण ब्याज है ये यहाँ पे वर्ष के हिसाब से निकल रहा है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा सिंपल तरीका जिससे मैंने यहाँ पे डायरेक्टली टाइप करके आपको साधारण ब्याज निकाल कर दिखाया। अगर आप multiple operations ऑप्शन के द्वारा करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे आपके साधारण ब्याज के राइट साइड में आपको यहाँ पे मंथ और ईयर टाइप कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा यहाँ पे टॉप वाला सेक्शन है इसमें मैंने यहाँ पे वर्ष के हिसाब से साधारण ब्याज निकाला है, तो आपको इसके राइट साइड में वर्ष टाइप करना है। तो आपको साधारण ब्याज के जस्ट राइट साइड में आपका अपना वर्ष टाइप कर देना है। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया वन ईयर, इसके बाद टू ईयर, इसके बाद थ्री ईयर, इसके बाद फोर ईयर और मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया फाइव ईयर। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे टाइप किया one year, two year, three year, four year और फाइव ईयर। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्राइस टाइप कर देना है जिसका आप साधारण ब्याज निकालना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया तीस हज़ार, इसके बाद चालीस हज़ार, इसके बाद पचास हज़ार। ओके, तो मैंने यहाँ पे कुछ नंबर्स भी टाइप कर लिया। इसके बाद आपने यहाँ पे जो अपना साधारण ब्याज निकाला था इसके साथ आपको इन सभी नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके साथ मैंने सभी नंबर को सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको जाना है आपके अपने data menu में। data menu में जाने के बाद आपको क्लिक करना है मल्टीपल ऑपरेशन के ऊपर और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका मल्टीपल ऑपरेशन का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा।
इसके बाद इसमें आपको यहाँ पे तीन सेक्शन मिलेगा। फर्स्ट मिलेगा फार्मूला का, इसके बाद row input cell, column input cell. तो आपको यहाँ पे फार्मूला में अपना ये पूरा रेंज सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे अपना पूरा रेंज डायरेक्टली सेलेक्ट कर लिया। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना पूरा रेंज सेलेक्ट कर लिया और इन सभी रेंज का डिटेल टॉप वाले सेक्शन में आ गया जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा रो इनपुट सेल का, तो आपको इसके बॉक्स में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आपके अपने मूलधन को सेलेक्ट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका मेन मूलधन यहाँ पे दिया, तो मैं एक बार यहाँ पे क्लिक करूँगा और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा इसमें कॉलम इनपुट सेल का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक करिए और इसमें आपको अपना टाइम सेलेक्ट करना है। तो मेरा टाइम यहाँ पे दिया है समय वर्ष में, तो एक बार आपको यहाँ पे क्लिक करना है और ये करने के बाद आपको डायरेक्टली ओके बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे सभी नंबर्स का यहाँ पे साधारण ब्याज निकल गया जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो जो मैंने यहाँ पे तीस हज़ार टाइप किया था इसका वन ईयर का साधारण ब्याज है तीन हज़ार, इसके बाद दो साल का छः हज़ार, तीन साल का नौ हज़ार, चार साल का बारह हज़ार और पाँच साल का पंद्रह हज़ार जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आप चाहें तो यहाँ पे डायरेक्टली टाइप करके भी इसको चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा यहाँ पे चालीस हज़ार है इसका दो साल का साधारण ब्याज आठ हज़ार है। तो मैं यहाँ पे इस मूलधन के नीचे क्लिक करूँगा और मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ चालीस हज़ार। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से इंटर का बटन प्रेस कर देना है। इसको प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे समय वर्ष के नीचे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे दो साल टाइप कर देना है। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से इंटर का बटन प्रेस कर देना है। इसको प्रेस करने से आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा दो साल का साधारण ब्याज आठ हज़ार आ गया जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टॉप में टाइप करने से भी आठ हज़ार आ रहा है और नीचे यहाँ पे जो मैंने ऑप्शन से किया था उसमें भी यहाँ पे आठ हज़ार दिखाई दे रहा है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा multiple operations ऑप्शन, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.